आपके साथ छुबेंदु सिंग और आपको सीधे दस्वूरे दिखाते हैं जहाँ पर प्रधान मंत्री इनारे दर्मोदी संबोधित कर रहे हैं सरकारी व्यवस्ताओं ने जिस तरह काम किया है उस वज़र से सरकारी शब्द आते ही लोकों के मन में आता था खराब कॉलिटी काम में बरसों की देरी बेवज़र रुकावटे जनता के पैसे का अपमान मैं अपमान इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जो टैक्स के रूप में देश की जनता सरकार को देती है उस पैसे का इस्तमाल करते समय सरकारों में ये भावना ही नहीं होती थी कि एग भी पैसा बरबात नहीं होना चाहिए हरे को लगता है अरे यार ऐसे ही चल रहा है चलने दो चलता है क्या है देश वासी भी अब्यस्त हो गए थे कि देश ऐसे ही चलेगा वो परिशान होते थे दूसरे देशों की प्रगति देख उदास होते थे और इस भावना से भर गए थे कि कुछ बदल नहीं सकता था जैसा अभी हम वीडियो में भी देख रहे थे हर जगह नजर आता था वर्क इन प्रोग्रेस वर्क इन प्रोग्रेस लेकिन वो काम कभी पूरा होगा भी या नहीं समय पर पूरा होगा या नहीं ये लेकर कोई विश्वास जनता के मन में नहीं था वर्क इन प्रोग्रेस का बॉर्ड एक तरह से अविश्वास का प्रतिक बन गया था ऐसी स्थिति में देश प्रगति कैसे करता प्रगति भी तभी मानी जाएगी जब उसमें गती हो गती के लिए एक अधीरता हो गती के लिए एक सामुहिक प्रयास हो आज 21 सदी का भारत सरकारी व्यवस्ताओं की उस पुरानी सोच को पीछे छोड़कर आगे बढ़ रहा है आज का मंत्र है विल फॉर प्रोग्रेस वर्क फॉर प्रोग्रेस विल्ट फॉर प्रोग्रेस प्लान फॉर प्रोग्रेस प्रेफरंस फॉर प्रोग्रेस हमने ना सिर्फ परियोजनाओं को तैस समय सिमा में पूरा करने का वर्क कल्चर न्विक्सित किया बलकि आज समय से पहले प्रोजेक्ट पुरे करने का प्रयास हो रहा है अगर आज भारत आधुनिक इंफ्रास्टेकर के निर्मान के लिए जादा से जादा इंवेस्टमेंट करने के लिए प्रतिबद्ध है तो वही आज का भारत